Hello guys, good morning, welcome to my blog. आज हम फिर से लेकर आ गए हैं आप लोगों के लिए एक नया ब्लॉग, जहां हम आज जा रहे हैं पहाड़ों की सैर पे। जी हाँ, जैसे आप देख रहे होंगे अभी मैं ड्राइव कर रहा हूँ, पहाड़ पे हम पहुँच गए हैं। आज सुबह हम जल्दी निकल गए थे क्योंकि मैंने आपसे प्रॉमिस किया था मैं आपको नई नई जगह घुमाऊँगा। जी हाँ, आज फिर निकले हैं हम पहाड़ की ओर। वैसे मैं कई बार जा चुका हूँ, लेकिन हाँ आज आप लोगों को लेके चल रहा हूँ रामनगर। मज़ा आया ना सुन के? मेरे को भी बहुत अच्छा लगता है रामनगर, जगह बहुत अच्छी है जहाँ जाके दिल को बहुत अच्छा सुकून मिलता है और अपने बरेली से पास भी पड़ता है। प्लानिंग तो और भी दूर दूर जाने की है, बट अभी कोविड को देखते हुए हम पास का टूर कर रहे हैं। यहाँ कल रात बारिश बहुत हुई है, आप देख सकते हो। बरेली में भी हमारे यहाँ पूरी रात बारिश हुई है, लेकिन हम सुबह उठ गए, हमने बिल्कुल तैयारी कर रखी थी सुबह उठ के निकलना ही निकलना है, तो निकल गए हैं हम पहाड़ की ओर। देख रहे हो आप कितना अच्छा मौसम है। ये व्यू जो देख रहे हो ना आप, मुझे दिल से बिल्कुल बहुत पसंद है। ये जो हरियाली है, पहाड़ी रास्ता, ओ my God just awesome. आप लोगों को भी बिल्कुल पसंद होगा। और इस समय ठंडी के मौसम में अगर आप आते हो तो एक्स्ट्रा मज़ा आता है। ये जो पेड़ों की खूबसूरती है ना, जो आप हरियाली देख रहे हो, और निखर के आ जाती है। जी हाँ, हमारे साइड में चल रही है नदी, जो हम आपको साथ साथ लेके जा रहे हैं मंदिर की ओर। तो आइए टाइम वेस्ट ना करते हुए चलते हैं मंदिर। अब आप देख सकते हो हम मंदिर पहुंच गए हैं। मंदिर प्रांगण में हमारी एंट्री हो गई है, भीड़ बिल्कुल नहीं है। बारिश की वजह से बहुत कम लोग यहाँ आए हुए हैं। जैसा कि आप देख रहे हो पूरे मंदिर में पानी पानी फैला हुआ है। अभी थोड़े दिन पहले एक आपदा और आई थी, बारिश की वजह से, बाढ़ की वजह से पूरा मंदिर नीचे से बह गया था। लेकिन हाँ, मंदिर नहीं बहा था, मंदिर के नीचे का पूरा रास्ता बहुत ख़राब हो गया था, जिसको वहाँ के लोकल लोगों ने बहुत ही मेहनत के साथ उसको दोबारा से रीबिल्ड करा, बनाया। आइए अब आपको दिखाते हैं इस पहाड़ की खूबसूरती। जिस पहाड़ पे ये माता का मंदिर स्थापित है, बहुत ही सुंदर जगह है। यहाँ से आप देख सकते हो इस समय क्या नज़ारा है। बादल नीचे आ गए हैं, पहाड़ों पे बिल्कुल इतना सुहाना मौसम, मज़ा आ रहा है देख के। हवा चल रही है ठंडी ठंडी, हालांकि सर्दी बहुत है, लेकिन आप नदी भी देख सकते हो कितनी सुंदर बह रही है। हेलो जी हाँ, ये हमारी मैडम हमारे साथ हैं, इनके बिना तो हम कहीं जा ही नहीं सकते, <laughs> आपको पता है। तो हम साथ में हैं। और देखिए ये जो बारिश की वजह से पानी जो है वो थोड़ा सा गंदा हुआ था, लेकिन अब सुबह के टाइम पे ये थोड़ा साफ़ हो गया है। बारिश जो हुई है वो अच्छी खासी बारिश हुई है यहाँ, आप पानी दे सकते हो। लेकिन भाई साहब जो जो बा, ये जो बादल है ये बिल्कुल ऑसम दिख रहा है, इसको मैं जस्टिफाई नहीं कर सकता। तो चलो माता के दर्शन के लिए कुछ फूल ले लेते हैं, प्रसाद ले लेते हैं, चलते हैं माता के दर्शन करेंगे। और माता से कामना यही है कि हम सबको सुख समृद्धि दें, है ना। ये जो कोरोना आया हुआ है, दोबारा से आ रहा है, उसको उससे लड़ने की हमें शक्ति मिले।
बस बस, बहुत हो गए फूल बेटा, आप कितने फूल दोगे आप? बस करो, है ना? चलो चलते हैं। फूल ले लिए हैं हमने, देखिए कितने अच्छे से इस प्यारी सी बेटी ने सजा के दिया है इन फूलों को। बहुत अच्छे बच्चे हैं यहाँ, जितने ये सीधे हैं उतना ही इन लोगों का एटीट्यूड भी बहुत पोलाइट है। आप आओगे तो आपको अच्छा लगेगा। जी हाँ, देखिए मैडम ने भी यहाँ कहा है। <laughs> चलिए चलते हैं, फूल ले लेते हैं, आ जाओ। भीड़ तो बिल्कुल भी नहीं है इस समय, बिल्कुल शांति है, हम आप देख सकते हो। और ये जो पत्थर आए हैं बारिश में बह के और बाढ़ से जो भी आए हैं उसको ठीक किया गया है यहाँ पे, आप देख सकते हैं दोबारा से रीबिल्ड किया गया है। क्या बेटा पंडित जी को? ठीक है, दे दूँगा। चलिए लीजिए, इससे अच्छा सौभाग्य कहीं हो सकता है। <laughs> हमें फूल मिल गए हैं माता को देने के लिए, हमने जो ख़रीदे चढ़ाने के लिए वो तो मिले ही मिले हैं, और जो पंडित जी ऊपर चढ़ाते हैं फूल वो भी उसने मुझे ही दे दिया। चलिए सेवा का मौका मिला, अच्छी बात है। ये देख रहे हो आप कितना नुकसान हुआ है यहाँ पे, यहाँ टाइल्स भी निकल गए हैं और अब हम ऊपर पहुँच रहे हैं दर्शन करने के लिए। तो दोस्तों आज के ब्लॉग में इतना ही, ये ब्लॉग आगे कंटिन्यू रहेगा। मैं आपको फिर से मिलूँगा आगे के ब्लॉग के साथ। तो पूरे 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 आपको जो दर्शन होंगे वो आगे हो सकते हैं। अगर कोई बीच में दुविधा या कुछ रुकावट ना आई तो मैं मिलवाऊँगा आपको। मिलते हैं अगले ब्लॉग में। जय माता की दोस्तों। ऐसे ही ब्लॉग्स के लिए प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें और मेरे चैनल को प्रमोट करें। मैं चाहूँगा आपका आशीर्वाद मेरे साथ बना रहे। तो Yogendra Gautam signing off right now from Yogendra Gautam blogs. Thank you so much.